नमस्कार दोस्तों, मैं Vikas mangal परम शिव आयुर्वेद में आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो मेरा विषय है वो है हिमालय की एक अत्यधिक दुर्लभ वन औषधि, जिसके लिए कहा गया है कि ये संकट में है। संकट में अर्थात ये ख़त्म होने के कगार पर है। मगर ये औषधि हमको वहाँ की गवर्नमेंट की जो पर्ची कटती है वहाँ के माध्यम से मिल जाती है और आजकल इसकी खेती होने लगी है थोड़ी बहुत। इस औषधि को कहा जाता है चोरू और उत्तराखंड गढ़वाल में इसको कहा जाता है गंधरायण। गंधरायण इसका इसलिए नाम पड़ा कि जो औषधि आप देख रहे हो, ये, ये देख रहे हो आप, ये देखो मोटी मोटी जो जड़ें हैं इसकी, इसके अंदर बड़ी अच्छी सुगंध आती है और ये वहाँ के जो उत्तराखंड के जो लोग हैं उन लोगों के भोजन का मुख्य मसाला है। गंधरायण का उपयोग वहाँ के जो लोग होते हैं, उत्तराखंड के जो मेरे भाई बहन हैं, ये जो मनुष्य हैं, वो लोग इस गंधरायण को बहुत उपयोग में काम में लेते हैं। गंधरायण मसाले के अलावा कई प्रकार की डिजीज़ में भी काम आने वाली वनौषधि है। आजकल हम देख रहे हैं जो खान पान हम खाते हैं उसमें बहुत अत्यधिक मात्रा में हम दालें इत्यादि, राजमा इत्यादि पसंद करते हैं लोग खाना। तो उससे होता क्या है, बहुत से लोगों की जो पेट की अग्नि है वो मंद रहती है, तो वो इतने भारी भोजन को पचा नहीं पाती। उस भारी भोजन को पचाने के लिए वहाँ के जो पहाड़ी लोग हैं, जो उत्तराखंड के लोग हैं, वो चोरू को, गंधरायण को मसाले के रूप में उपयोग में लेते हैं। सर्वप्रथम तो मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि ये मैंने उत्तराखंड से ही मंगवाया है ताकि आप लोगों के कोई पता लगे। ये देखिए, ये डाकघर की स्लिप है और इसमें स्पष्ट लिखा है, ये देखिए आप, श्रीनगर एसओ पौड़ी गढ़वाल, वहाँ से ये आया है मेरे पास। अभी मैंने थोड़े दिन पहले कुटकी दिखाई थी आपको, कुटकी भी मेरे पास उत्तराखंड से आई है। तो वहाँ के जो लोग हैं इसको मसाले के रूप में उपयोग में लेते हैं। आयुर्वेदिक ग्रंथों में इसको गंधरायण नाम से माना गया है और गंधरायण जो है हमारे हृदय के ग्रंथियों को मजबूत बनाता है, हृदय को सबल बनाता है, बलवान बनाता है। क्योंकि गैस्ट्रिक प्रॉब्लम से हार्ट अटैक आने का चांस काफ़ी बढ़ जाता है। तो देखिए, हमारे जो पहाड़ी लोग हैं, जो भोटिया लोग हैं, वो लोग कितने समझदार हैं। वो कहा जाता है उत्तराखंड में कि ये जो चोरू है, जो गंधरायण है, ये उन भोटिया लोगों की ही खोज है, उन आदिवासी, उन भोटिया लोगों की ही खोज है जो लोग जंगलों में भ्रमण करते हैं, जो भेड़ें चराते हैं, उन्हीं के माध्यम से इस औषधि के बारे में पता चला और आज ये उत्तराखंड के भोटिया लोगों का और पहाड़ी लोगों का मुख्य मसाला है।
दोस्तों, इसकी जड़ों से एक तेल निकाला जाता है जो कि बहुत ही बहुत महंगा मिलता है और इसका बहुत अत्यधिक मात्रा में दोहन हो रहा है। वैसे तो गवर्नमेंट ने इसके ऊपर अभी काफ़ी सख्ती बरती है और इसको खेती करने के लिए लोगों को प्रेरित किया है, तो मैंने गवर्नमेंट से मंगवाया है। ये श्वास और खांस की बीमारी में भी बड़ा अच्छा काम देता है। यदि किसी व्यक्ति को श्वास की और खांस की बीमारी है तो उसमें अच्छा काम देता है। अभी हम जो श्वास का आंवले बनाते हैं, श्वास के लिए एक चटनी बनाता हूँ मैं, दवानाशक चटनी, उसमें इसका उपयोग करता हूँ। मैंने सोचा कि आप लोगों को भी गंधरायण का दर्शन कराया जाए, क्योंकि ये बहुत दुर्लभ और बहुत कॉस्टली वनस्पति है, काफ़ी महंगा मसाला है। यदि आप अपने नित्य जीवन में आप राजमा बनाते हैं, दाल बनाते हैं या अन्य कोई भी व्यंजन या भोजन बनाते हैं, यदि आप उसमें गंधरायण का थोड़ा सा एक चुटकी भर पाउडर डालते हैं तो ये आपके भोजन को अत्यधिक स्वादिष्ट बना देता है और वो भोजन आपके पेट में जाकर के जल्दी पच जाता है, जिसके कारण ना तो आपको गैस बनती है और अन्य बीमारियों से आप बचे रहते हैं। ये गंधरायण है दोस्तों। गंधरायण का उपयोग पेट से संबंधित जो गैस बनना, जो खट्टी खट्टी डकारें आना, उन सब रोगों से बचाने का मुख्य काम करता है। इसका जो फूल होता है वो बिल्कुल सफ़ेद वर्णीय होता है, सौंफ की तरह देखने को मिलता है। और जब इसको खोदते हैं तो ये इस प्रकार की जड़ें हमको प्राप्त होती है। नदी किनारे और चट्टानों पर ये ज़्यादा उगता है दोस्तों। आजकल हम देख रहे हैं हर व्यक्ति को, दूसरे व्यक्ति को गैस की प्रॉब्लम है, पेट की प्रॉब्लम है, लीवर की प्रॉब्लम है, उन सब में गंधरायण बहुत अच्छा काम करता है। मैं लीवर का ही पाउडर बना रहा था, मैंने कुटकी पीसी थी, अन्य aushadhiya पीस रहा था, ये भी डाल रहा था, तो सोचा कि आप लोगों को गंधरायण से अवगत कराता हूँ। ये गंधरायण लीवर के रोगों में भी बहुत अच्छा रामबाण काम करती है, जैसे फैटी लीवर हुआ, लीवर सोराइसिस हुआ, फाइब्रोसिस हुआ, उन सब रोगों में ये बहुत अच्छा काम करती है। बड़ी कीमती वनस्पति है दोस्तों। एक बार आप इसको गौर से देख लें कि चोरू गंधरायण किस प्रकार का होता है। इस प्रकार की इसकी लकड़ियाँ होती है, जैसे ईरानी अकरकरा होता है ना, उसी तरह से ये होता है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, आयुर्वेद जब भी काम करता है जब औषधि बिल्कुल शुद्ध हो, बिल्कुल साफ सुथरी हो, उचित मात्रा में मिली हो और जिस औषधि का नाम जो हो वही औषधि हमको मिले। आजकल क्या देखता हूँ पंसार मार्केट के अंदर आप मांगेंगे क्या और पंसारी आपको देगा क्या। तो धीरे धीरे इन लोगों की वजह से आयुर्वेद पर से लोगों का विश्वास उठता जा रहा है और हमारा आयुर्वेद बदनाम हो रहा है।
कुछ लोग किसी भी प्रकार का पाउडर बना देते हैं और व्यक्ति को दे देते हैं तो उससे उसको लाभ नहीं होता। यदि उचित मात्रा में उचित औषधि का उपयोग सही जानकारी से किया जाएगा तो आप अनेक प्रकार के रोगों से बचे रहते हैं। जैसे ये gandrayan है, पेट के रोगों में, श्वास दमा के रोगों में, हार्ट के रोगों में, लीवर के रोगों में अमृत की तरह काम करता है। तो दोस्तों, ये मैंने आज आपको gandrayan चोरू के जो मुख्य फ़ायदे थे उनसे अवगत कराया है। एक बार आप देख लें, ये उत्तराखंड से ही आया है। ये देखिए आप, गढ़वाल लिखा है, वहीं से आया है। तो पुनः Vikas mangal का आप सबको एक बार फिर से प्रेम भरा नमस्कार। मेरा मोबाइल नंबर है seven zero one double four one five nine five zero. नमस्कार, धन्यवाद। ये रख दिया मैंने इसको इधर।